तो इसकी वाइल्य आपने को बता नहीं है यहांस अगर अपन देखे तो 10 a की वाइल्य आपने पास given है तो 10 of a की वाइल्य आपने पास 5 अपने पास perpendicular अपने बिस यहांस अगर बोले तो कोई भी द्रक्राइंगल तो यह तरीकिस तरीके जाएगा क्या अगर अगर इसक लिए राइट अगल ठीकिस अंगल को लेट से अगर मैं यह बोल दो ठीकिस यह अगर अगर अबन यह है तो यह 12 दिकिलर जिसकी स्पाइब और यह क्या होगा बेस तो यह क्या है 12 अगर ऐसी क्या हो जागा यहाँ पर यह 13 हो ज스가 पाइथेगियोस थियुरुम से ठीड है इसा के है ऐगा 13 कैसे एसी के लिए अगर प्रम पाइथेगीयोस थियूरुम लगए क्योंकि यह राइट अंगल यह तो है यहाँ से फाइब स्कार्ट twn 25 प्लस 12 स्क्वार 144 का स्क्वार रूट यहां से वैल्यू आ जाएगा 169 स्क्वार रूट इसक्ष्ट्य यहां एक रड़ीन तो है पॉंड फोटन्यूजिस केस में यहां पर है वर्ड़ीने तो तो H की वेलू आ गई 13, अब अबन Sine A की वेलू लिखते हैं, ठीक है, तो Sine A की वेलू क्या होती है, Sine A की वेलू होती है, Perpendicular upon Hypotenuse, तो Perpendicular की है 5, और Hypotenuse क्या जागा यहाँ पर 13, और अगर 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 Coss A की वेलू बोले, तो Coss क्या होता है, Base upon Hypotenuse, तो Base की वेलू कर तो 12 upon 13, और अगर मैं Sack A की वेलू बोलू, तो Sack A क्या होता है, Sack A होता है, 1 upon Cos A, ठीक है, या फिर उसको अपन लिख सकते है, Hypotenuse upon Base, ठीक है, Sack A को अपन Cos की रिवर्स लिख सकते है, Inverse लिख सकते है, या reciprocal, या फिर Coss A को लिख सकते है, Hypotenuse upon Base, तो Hypotenuse upon Base क्या है, 12, य यहां से जो given expression उसकी value वपन calculate करते हैं, तो Sine A plus Cos A into Sec A, तो अपने पास quantity क्या है, Sine A plus Cos A, और into मैं क्या है, यहां पर, into मैं अपने को Sec A घिवान है, ठीक है, तो लेट से मैं यहां पर इसकी value पूट करता हूं, Sine A की value आगे अपने पास 5 by 12, sorry 5 by 13, Sine A की value क्या है, 5 by 13, प्लस Cos A value है, 12 upon 13, Sine A की value क्या है, 5 upon 13, प्लस Cos A value क्या है, 12 upon 13, और second value क्या है, second value है, 13 upon 12, ठीक है, second value 13 upon 12, अपने इसकी value पूट करते हैं, यहां पर LCM अगर अपन ले लिए, तो यह value क्या जगा 5 plus 12 upon 13, तो यह अपन LCM ले लिया, और यहां पर यह 13 upon 12, तो बिसिकली यह value किसके equal आ आ गया, 5 plus 12, तो यह value आ गया, 17 upon 13, इसकी value होगी, ठीक है,